uae ने लगा दी है फ्लाइट में कुछ सामानों को ले जाने पर प्रतिबंध। नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल uae khabar पर। अगर आपने अभी तक अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। बता दें, डाउनलोड करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बल्कि जाना है प्ले स्टोर पर, सर्च करना है अरब टाइम्स ऐप, वहाँ पर आपको ऐप दिख जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हैं। So download now. देखिए, सत्रह सितंबर को लेबनान की राजधानी बेरूत समेत कई जगहों पर संदेश पहुंचाने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाले पेजर में अचानक से धमाके हुए थे। अलग अलग जगहों पर पाँच हज़ार पेजर एक साथ फटे थे। इसमें तीन हज़ार से ज़्यादा लोग जख्मी हुए थे। इस विस्फोट में ईरान समर्थित समूह हिजबुल्लाह के लड़ाके और लेबनान में ईरान के राजदूत भी घायल हुए थे। इस विस्फोट के बाद uae ने dubai से आने जाने वाली उड़ानों में यात्रा करने वाले सभी यात्रियों को चेक इन या केबिन बैगेज में पेजर और वॉकी टॉकी ले जाने पर बैन लगा दिया है। जारी बयान में कहा गया है कि अगर किसी यात्री के पास पेजर और वॉकी टॉकी पाए जाते हैं तो उन्हें dubai पुलिस द्वारा जब्त कर लिया जाएगा। लेबनान में पेजर और वॉकी टॉकी हुए विस्फोटक के बाद लेबनान के बेरूत रफीक हरीरी अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे से जाने वाले यात्रियों को सभी उड़ानों में पेजर और वॉकी टॉकी ले जाने पर प्रतिबंध लगा दिया गया है। uae और लेबनान के बीच अभी कोई भी फ्लाइट नहीं है। इसके अलावा आठ अक्टूबर तक सभी उड़ानों को रोक भी दिया गया है। वहीं पाँच अक्टूबर तक इराक यानी बसरा और बगदाद, ईरान तेहरान और जॉर्डन का अम्मान के लिए सभी नियमित उड़ानें रद्द कर दी गई हैं। जारी बयान में कहा गया है कि अगली सूचना तक ईरान, इराक और जॉर्डन के लिए भी जितनी भी उड़ानें हैं सभी रोक दी गई हैं। बता दें कि अबू धाबी स्थित एतिहाद एयरवेज ने गुरुवार को अबू धाबी और तेल अवीव के बीच उड़ान सेवाएं फिर से शुरू कर दी हैं। इसके अलावा dubai से इराक, इजराइल और जॉर्डन के लिए उड़ानें शुक्रवार से फिर से शुरू हो गई हैं। बता दें कि लेबनान में अठारह सितंबर को वॉकी टॉकी में हुए धमाकों में बहुत सारे लोगों की जान चली गई और बहुत सारे लोग घायल भी हो गए। ये जानकारी लेबनान के स्वास्थ्य मंत्री ने दी थी। वॉकी टॉकी हिजबुल्लाह इस्तेमाल करता रहा है और धमाके जिन जगहों पर हुए वो हिजबुल्लाह की पैठ वाले इलाके थे। ये इलाके बेरूत, बेका वैली, दक्षिणी लेबनान हिजबुल्लाह के सदस्यों की ओर से इस्तेमाल किए जाने वाले पेजर सत्रह सितंबर को अचानक फटना शुरू हो गए थे। इसमें बारह लोगों की मौत हो गई थी और सैकड़ों लोग भी घायल हुए थे। वहीं बता दें कि विमान अब uae के लिए जो है उसने पेजर और वॉकी टॉकी को प्रतिबंध कर दिया है ताकि अगर वो विस्फोट भी हो तो उससे फ्लाइट में जा रहे यात्रियों को कोई ना नुकसान पहुंचे, क्योंकि फ्लाइट में अगर धमाका होता है तो एक बड़ी दुर्घटना हो सकती है।
अब uae में इन लोगों को मिलेगा गोल्डन वीजा, पंद्रह अक्टूबर से कर सकते हैं आवेदन। बता दें कि अब uae में गोल्डन वीजा मिलेगा टीचर्स को भी। ज्ञान और मानव विकास प्राधिकरण ने रविवार को इसकी घोषणा की कि dubai में जो प्राइवेट सेक्टर के आउटस्टैंडिंग टीचर्स हैं उन्हें uae का गोल्डन वीजा दिया जाएगा। पंद्रह अक्टूबर दो हज़ार चौबीस से गोल्डन वीजा के लिए वो आवेदन भी कर सकते हैं। निजी शिक्षा यानी प्राइवेट एजुकेशन सेक्टर में असाधारण शिक्षकों के लिए पाँच अक्टूबर को शुरू की गई यह पहल उन शिक्षकों को मान्यता देती है जिन्होंने शिक्षा के माध्यम से dubai के भविष्य को एक नया आयाम दिया है। देखिए, ये लॉन्ग टर्म वीज़ा प्रारंभिक बचपन केंद्रों, निजी स्कूलों और अंतर्राष्ट्रीय उच्च शिक्षा संस्थानों में काम करने वाले शिक्षकों को दिए जाएंगे। गोल्डन वीज़ा प्रतिभा को बढ़ावा देने, मानव पूंजी में निवेश करने और भविष्य की पीढ़ियों को प्रेरित और सशक्त बनाने वाले शिक्षकों का जश्न मनाने के लिए अमीरात के समर्पण को दर्शाता है। देखिए, प्रारंभिक बचपन केंद्रों यानी कि अर्ली चाइल्डहुड सेंटर्स, स्कूलों और उच्च शिक्षा संस्थानों में शिक्षक कुछ स्टैंडर्ड्स के आधार पर गोल्डन वीज़ा पाने के लिए एलिजिबल होंगे। शिक्षा में असाधारण शैक्षणिक उपलब्धियां और अभिनव योगदान का प्रदर्शन अगर उन्होंने किया होगा तो उन्हें गोल्डन वीज़ा मिलेगा। अपने संस्थानों में शिक्षा की क्वालिटी बढ़ाने में वो सिद्ध साबित हो चुके हैं, सफलता उन्हें हासिल हुई है, तभी भी उन्हें गोल्डन वीज़ा मिलेगा। व्यापक शैक्षिक समुदाय से सकारात्मक प्रभाव और मान्यता अगर वो बनाने में कामयाब रही हैं तो भी उन्हें गोल्डन वीज़ा मिलेगा। शैक्षणिक प्रगति और मान्यता प्राप्त योग्यताओं की प्राप्ति सहित छह परिणामों को बेहतर बनाने में सिद्ध योगदान है उनका, तो भी उन्हें वीज़ा दिया जाएगा। अब कौन आवेदन कर सकता है तो बता दें, स्कूल के प्रिंसिपल और लीडर्स आवेदन कर सकते हैं। प्रारंभिक बचपन केंद्र यानी अर्ली चाइल्डहुड सेंटर्स के मैनेजर्स इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। उच्च शिक्षा संस्थानों के अकादमिक प्रमुख जो हैं वो भी इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। शिक्षक स्कूल और ई सी से अप्लाई कर सकते हैं। उच्च शिक्षा संस्थानों में पूर्णकालिक संकाय और वरिष्ठ प्रशासनिक लीडर्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। अब आवेदन की प्रक्रिया की बात करेंगे तो देखिए, स्कूल, ई सी सी और उच्च शिक्षा संस्थान ऐसे एलिजिबल कर्मचारियों को नॉमिनेट कर सकते हैं जो जो भी मैंने अभी तक स्टैंडर्ड्स बताए हैं उनको पूरा करते हों। अब डॉक्यूमेंट्स की अगर बात करें तो बता दें कि K H D A school rating report principal के लिए है, उन्हें ये सबमिट करना पड़ेगा। अवार्ड सर्टिफिकेट देना पड़ सकता है। सर्वे रिजल्ट्स और छात्रों और अभिभावकों से जो प्रशंसा पत्र मिला है उसे जमा करना होगा। कर्मचारियों के प्रशंसा पत्र जो हैं उन्हें देना होगा। प्रधानाचार्य को और भी जो लोग हैं जिस जो इसके लिए अप्लाई करेंगे। समुदाय की भागीदारी का एविडेंस, छात्रों के बेहतर परिणाम दिखाने वाले डॉक्यूमेंट्स, बोर्ड ऑफ गवर्नर्स से सिफारिश और नामांकन पत्र देना होगा। रिव्यू प्रोसेस की बात करें तो देखिए, आवेदनों का मूल्यांकन एक समर्पित समिति द्वारा किया जाएगा। समिति की सिफारिशें के एच डी ए को भेजी जाएंगी। के एच डी ए संबंधित अधिकारियों के साथ समीक्षा और समन्वय करेगा। एलिजिबल शिक्षकों को उनके आवेदन के सफल परिणाम के बारे में बता दिया जाएगा। तो ऐसे उन लोगों को मिलेगा गोल्डन वीज़ा। सिर्फ dubai में ही मिलती है जीरो डाइट वाली चॉकलेट। ये एक्सपेरिमेंटल वीडियो ऑनलाइन काफ़ी पॉपुलर हो रहे हैं इन दिनों। आदतन रोज मोबाइल डिस्प्ले को स्क्रॉल करते लोगों को कुछ ना कुछ हैरान कर देने वाला वीडियो देखने को मिल ही जाता है। एक फूड रिलेटेड वीडियो वायरल हो रहा है जिसमें एक महिला को सिर्फ बर्फ का आनंद लेते हुए पाया गया। महिला अपने Instagram हैंडल पर स्वादिष्ट खानों को शेयर करने का हमेशा दावा करती हैं। वो फ्रिज में जमने के बाद बर्फ को डायरेक्ट खा रही हैं और उसे टेस्टी भी बता रही हैं। बर्फ को उसने dubai का चॉकलेट बताया है जो सिर्फ जीरो कैलोरी का है। अगर आप इसे करीब से देखेंगे तो पता चलेगा कि वो सिर्फ बर्फ के टुकड़े हैं। वीडियो में जब महिला ने बर्फ चबाया तो चटकाने की आवाज़ भी आई। पोस्ट को शेयर करते हुए लिखा कि हर खाने के लिए जीरो कैलोरी dubai चॉकलेट सही है। इंटरनेट पर लोगों ने जमकर रिएक्शन दिया। फिलहाल अगर आप वीडियो पर गौर करेंगे तो पता चलेगा कि वह लड़की फ्रिज में जमने वाले आइस क्यूब को ही खा रही है और इसे dubai का चॉकलेट बता रही है। इंटरनेट पर वायरल हुए इस वीडियो पर लोगों ने मज़ेदार रिएक्शन दिए। एक यूज़र ने कहा कि क्या मैं चॉकलेट के लिए पानी का ऑप्शन चुन सकता हूं। एक अन्य ने लिखा कि एक डेंटिस्ट चिकित्सक के रूप में मैं बता सकता हूं कि बर्फ़ आपके दांत के लिए सबसे खतरनाक चीज़ है। डॉक्टर ने आगे लिखा कि बर्फ़ को खाने से आपके दांतों में हेयरलाइन क्रैक हो सकता है और आप उन दांतों को खो सकते हैं। एक अन्य यूज़र ने लिखा कि यह वीडियो मुझे थोड़ा डराता है क्योंकि यह आपको परेशान कर सकता है। एक व्यक्ति ने लिखा, वह बर्फ़ को ऐसे खा रही है जैसे वो असल में चॉकलेट हो, लेकिन ऐसा खाने में मज़ा ही कुछ और है, भले ही हमारे गले और दांतों को नुकसान पहुंचता है। बता दें इससे पहले dubai का एक चॉकलेट बहुत वायरल हुआ था जिसका कंपैरिजन गोबर से किया जा रहा था। और फिक्स डेजर्ट चॉकलेटियर dubai का काफ़ी फेमस ब्रांड है जिसने एक चॉकलेट लॉन्च की थी हाल ही में, जिसके अंदर क्रीमी पिस्ता भरा हुआ था जो कि ग्रीन कलर का था। इसे कुनाफा चॉकलेट बार भी कहा जाता है। इस चॉकलेट ने इंटरनेट पर धमाल मचा दिया था। इसके वीडियो सोशल मीडिया पर काफ़ी तेज़ी से वायरल हो रहे थे। बहुत सारे कंटेंट क्रिएटर्स थे, उन्होंने इसका वीडियो बनाया था जिसमें वो चॉकलेट का पैकेजिंग और उसका रिव्यू दे रहे थे। इस दौरान जो इन्फ्लुएंसर है वो चॉकलेट खाते हैं तो उन्हें बहुत अच्छा लगता है, लेकिन कमेंट सेक्शन में अगर आप जाएंगे तो फिर आपको दिखेगा कि बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने इस चॉकलेट को टेस्ट नहीं किया है, वो इसे गोबर की तरह मान रहे थे क्योंकि वो दिखने में काफ़ी हद तक वैसा ही दिखता है।